भोट किसी को भी दे, साला नेता जब बनेगा तो वही बनेगा, मतलब भोट हम बीजेपी को दे, आर्जेडी को दे, जद्यू को दे, डजेंट मेटर, जब भी मुख्यमंतरी बनेंगे तो पल्टू चाचा ही बनेंगे, तो क्या हम अपने भवी से ऐसे बेक्टी के हाथ में दे रहे हैं, हम सिक्षा का ब्यारती हैं, हम असफल हुए हैं, असफल खुद के वज़े से नहीं हुए हैं, असफल सरकार के नियम के वज़े से हुए हैं, सरकार के तंत्र के वज़े से हुए हैं, हमारी असफलता का कारण हम स्वयम नहीं है, हमें तो अब ऐसा फिल होता है, कि बिहार में जन्मे हैं और हमें चपल से मारो कि हम बिहारी हैं क्योंकि हमारे सर पे है न मजदूरी का ठिकाल लिगाग यहाँ यहाँ पे कि हम जब भी बनेंगे तो मजदूरे बनेंगे हम सिख्चक नहीं बन सकते हैं इसलिए आप हमें चपल से मारें क्योंकि बिहार में पढ़ने लिखने का कोई मतलब नहीं है जिस राजे का राजा नौवा फेल हो वो क्या पढ़ाई का अहमियत जानेगा वो तो बस इतना ही समझेगा कि अनपढ रहेगा बिहार तभी तह अनपढ़ों को जिताएगा न बिहार जब बच्चा पढ़ लिख ल कंडिडेट क्वालिफाई किये या जारखंड का किये कोई मेटर नहीं करता है अब हमें बस एक ही चीज़ का धियान रखना है कि जिस तरह से हमें लात मारा गया है जो पुराने तंत्र के सिटेट क्वालिफाई थे उनको न लेकर के बीपी एसी का बहाना करके बाहर फेका गया है उसी तरह से जब बिधायक का बिधान परसद का चुनाव होगा तो जरूरी नहीं कि हर बेक्ती को हम भोटे दे क्योंकि हम सिक्षित हैं और सिक्षित को ही भोटे देंगे हो सकता है हमारी भासा अमर्यादित होगी अमर्यादित होने का कारण भी है क्योंकि हमारे इतना तरप कोई नहीं जेला होगा खास करके बिहार में क्योंकि बिहार में पैदा लेना सबसे बड़ा गुना है दो मिनट के लिए पाकिस्तान में पैदा लेने से ये तो कम से कम दिल को तसल वो मेलिकार, कि अ कि अ झाल, कि अ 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 कि झाल झाल